Hello guys, स्वागत है आपका Mehar Corner में। होप आप लोग सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो आज बात करेंगे हम हम हमारे घर के आगे जो हमारा garden है और मेरी सासू माँ करती हैं इसको बहुत प्यार और बहुत ध्यान रखती हैं इस garden का। तो देखिए मैं आपको बताती हूँ हमारे garden में क्या-क्या है। थोड़ा सा आज और थोड़ा फिर कभी और बताऊँगी। तो शुरुआत करते हैं अरबी के पत्तों से, जिसको हम गढ़वाली में कहते हैं पिंडालू। पिंडालू के पत्ते, तो घुइयाँ भी जिनको कहते हैं, जिनके बनते हैं पैत्यूड़। और ये देखिए, ये हैं आपके भुट्टे के आ, मतलब पेड़ या पौधा जो भी कहेंगे हम, भुट्टे लगेंगे इसमें, लेकिन इसमें अभी लगे नहीं है, लग जाने चाहिए थे। ये देखिए अरबी का छोटा पत्ता, बड़े पत्ते मैंने आपको दिखा दिए हैं। तो ये अरबी, ऊपर इसके पत्ते आप यूज़ कर सकते हो, अरबी होती हैं ज़मीन के नीचे। और ये है हमारे चकोतरे का पेड़। चकोतरा आप लोग जानते होंगे, ये एक तरह की खटाई होती है, मतलब इतना खट्टा भी नहीं होता है। और
विटामिन सी इसमें काफ़ी मात्रा में मिल जाएगा आपको और स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा होता है ये।
समा है तुम रह सकी तो रबा है अब है जो है वो समा है तुम रह सके ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी है।
और ये है लाल मिर्ची, तो ये थी हरी और अब ये पक गई हैं, लाल हो रही हैं। कुछ इसमें अभी हरी भी हैं बची हुई और बहुत तीखी मिर्चें हैं और बहुत स्वादिष्ट मिर्चें हैं। तो ये देखिए, मतलब अपने बगीचे का यही एक फ़ायदा होता है कि आपको ये चीज़ें मिल जाती हैं। और ये देखिए नींबू, और नींबू के फ़ायदे क्या-क्या होते हैं ये आप सभी लोग जानते हैं। तो सबसे पहले तो इसमें विटामिन सी सबसे ज़्यादा होता है नींबू में। विटामिन सी की कमी जिन लोगों को होती है वो नींबू खाएंगे तो उन लोगों में वो कमी भी नहीं रहेगी। और हम लोग इस नींबू को यूज़ करते हैं घर में, हम इसका बनाते हैं अचार, जो कि होता है बहुत ही टेस्टी। और अगर काली चाय आप बना रहे हो उसमें अगर नींबू निचोड़ दो तो आपको गैस की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। तो नींबू काफ़ी फ़ायदेमंद होता है स्वास्थ्य के लिए। अगर मतलब दाल चावल में भी आप दाल के साथ नींबू निचोड़ के खा सकते हो, सैलेड में यूज़ कर सकते हो और अपने फेस पे यूज़ कर सकते हो। तो काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं नींबू के। और ये देखिए यहाँ पे हैं बीन्स। तो देखिए अपने घर के खेत की बीन्स खाने के अलग ही स्वाद होते हैं, मतलब बहुत टेस्टी होती हैं अपने खेत की, अपने बगीचे की बीन्स। तो ये देखिए बीन्स कितनी प्यारी हैं ये।
और घर के सब्जियों की तो बात ही अलग होती है, स्वाद अलग होता है। मतलब अगर आप बाज़ार से ला रहे हो कोई चीज़ तो उनका स्वाद अलग होता है और जो घर की चीज़ें होती हैं उनका स्वाद अलग। और ये देखिए यहाँ पे हरी सब्जी है, राई भी है यहाँ पे ये। और यहाँ पे आपके हैं ये छोटे छोटे बैंगन के पेड़। तो बैंगन की सब्ज़ी एक्चुअली हम लोगों ने अभी कुछ दिन पहले बनाई तो अभी आपको बैंगन नहीं दिखेगा, सिर्फ एक बैंगन। तो बैंगन यहाँ पे लगते रहते हैं और अभी सिर्फ एक बैंगन लगा है तो कुछ दिन में और भी आ जाएंगे। और हम लोग क्या होता है सब्ज़ी बना के खा लेते हैं, बहुत ही टेस्टी बैंगन्स होते हैं ये। तो ये देखिए यहाँ पे है एक बैंगन, ये है, ये देखिए ये है, अभी सिर्फ ये लगा हुआ है। और ये साथ में है पपीते का पेड़, इसका मैं आपको फ्रूट्स का बाद में बताऊंगी, कुछ फ्रूट्स हैं। ये देखिए ये दूसरा नींबू का पेड़। तो आज के लिए इतना ही। वैसे garden में बहुत कुछ है, फूल, आपकी तुलसी, फ्लावर्स के पेड़ हैं, बहुत सारे प्लांट्स हैं और आपके फल हैं। तो मैं आपको दूसरे दिन बताऊंगी, तब तक के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो like करें, share करें और subscribe करना ना भूलें मेरे चैनल।